सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ टेक्टॉक्स की कुरुफेश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्निउस तो चली शुरू करते हैं दिस वीडियो इस ब्रॉट तो यू बाई फोन रेस्क्यू चेक दिस्क्रिप्शन फोर मोर इंफर्मेशन इंडियन्स नहीं करेंगे तो कौन ब्रेक करेगा दोस्तों यहां पर जो पहले अपडेट है वो निकल के आता है एटल की तरफ से और यहां पर दोस्तों एटल ने अपनी 4G वोल्टी सब्रूस को रॉल आउट कर दिया है एटल या फिर जियो मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में मेरे पास में इंडिया में एक नंबर एटल का है एक नंबर जियो का भी है दोस्तों यहां पर जो अगला अपडेट है वो निकल के आता है वन प्लस की दिवाली डैश सेल को लेके और यहां पर दोस्तों आपको मिल रहा है कुछ डिस्कांट ओफर्स अलग लग उन प्लस के फोंस और सेलिज के लिए लेकिन यहां पर दोस्तों में अपडेट है वो इसका नहीं है यहां पर दोस्तों लिक हुआ ए वन प्लस 5T फोन दोस्तों एक और फोट सामने निकल के आई है जो कि फोन दोस्तों लाउंच रसकता है नमंबर के महीने में और जहां पर दोस्तों मालूम करते हैं OnePlus की हिस्टरी के साथ में तो यह जो फोन दोस्तों है वो इंडिया के इंदर भी बहुत जल्दी आ सकता है तो ऐसे में अगर अभी आप OnePlus 5 लेने का सोच रहे हो तो मेरी recommendation यही है कि आप wait करो थोड़ा साब hold करो और दोस्तों एक मेने की बात है आप क्या पता OnePlus 5T अगर आए तो वो purchase करो तो शायद आपके लिए और बहतर होगा दोस्तों अगला update है वो निकल कहाता है यहाँ पर दुनिया भर में दोस्तों स्मार्टफोन ओनर्स के सर्वे को लेके जहाँ में दोस्तों मालू में चलता है कि हर 4 में से एक स्मार्टफोन यूजर दिन भर में 7 घंटे तक अपना फोन यूज करते है यार मतलब 24 घंटे में जो दोस्तों 7 घंटे अगर इंसान फोन पर रहेगा तो यार क्या काम करें दोस्तों यहाँ पर लगलग percentage है कुछ दोस्तों 21% लोग जो है वो यूज करते हैं 5-7 घंटे के बीच में 29% दोस्तों लोग है वो यूज करते हैं 3-5 घंटे के बीच में दोस्तों है बेलग-अलग updates हैं कि फोन को किस चीज के लिए काम में लेते हैं browsing करते हैं, messaging करते हैं वगरे वगरे और दोस्तों in fact यहाँ पर यह है कि on average दोस्तों दुनिया भर में लोग अपना smartphone upgrade करते हैं 21 महीने में यानि कि एक साल नो हुएनी के बाद में और यहाँ पर दोस्तों majority जो है वो अपने अगले phone के purchase के लिए 400 डॉलर्स या फिर उसे जादे के जो amount है वो पे करने को तयार है दोस्तों अगले update है, वो निकल के आता है raspberry pi laptop के लिए यह दोस्तों के ऐसा laptop है जहाँ पर होता है keyboard slide, नीचे दोस्तों लगा है raspberry pi, जो दोस्तों बन जाता है इस computer का दिमाग, उसके बाद दोस्तों आपके सामने screen है, आपके सामने keyboard है, तो आप दोस्तों इसके इंदर as a laptop काम कर सकते हैं यह दोस्तों बच्चों के लिए एक अच्छा fun device है अगर कोई उसके ना चाहता है, because raspberry pi जो है schools के अंदर बहुत popular है, अब ऐसे में आप इसके अंदर game तो नहीं खेल पाएंगे इतने high end वाले, लेकिन दोस्तों basic computing आप कर पाएंगे इस raspberry pi laptop के जरी और at least बच्चे जो है, वो कुछ नया सीख सकते हैं computers की दुनिया में, दोस्तों अगले update है वो यार निकल के दोस्तों यहाँ पे आता है iPhone 10 को लेके, पहली बार भी ने iPhone X नहीं बोला है, दोस्तों यहाँ पे iPhone 10 है, यहाँ पे इसकी जो supply है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा limited होने वाली है, phone हाला कि दोस्तों pre-order समय आएगा 27 October से और मिलना शुरू हो जाएगा 3 November से लेकिन यहाँ पे दोस्तों रिपोर्ट से कहती है कि जो phone है, वो बहुत ही limited quantities के इंदर बनेगा, because अभी दोस्तों problem हो रही है manufacturers को बनाने में, जो face ID का complete model दोस्तों उसको source करने में तो यहाँ पे starting के दिनों में यह होने वाला है कि phone जो बहुत बहुत limited quantities में होगा मैं यह कोशिश कर रहा हो कि मिलों कैसे कैसे मिल जाए बस phone day one पे otherwise दोस्तों जो normal consumer से हो बहुत परिशान होंगे और यह कहीं Apple की चाल तो नहीं है कि starting में थोड़ी चैसी hype बना दो सब लोग जिकर कर रहे है iPhone 10, iPhone 10, iPhone 10 मतलब free के दोस्तों marketing हो रही हो अगर ऐसा आप सोचते हो पुछे बताना ज़रूर नीचे comments में तो स्रगला अपडेट है वो निकल के आता है cockroach को लेके और यह है दोस्तों एक cockroach robot और यहां पर दोस्तों है इसके साथ में एक पूँच normal दोस्तों आपको मालूम है कि जो cockroach होता है वो एक बार अगर ultra हो जाता है तो वो सीधा नहीं हो पाता है असानिक से लेकिन यहां पर दोस्तों इसके साथ में एक पूँच भी है जिसके support के लिए उसके रोबोट जो है वो flip हो सकता है ultra से दोस्तों complete हो सकता है और यह अलग-अलग scenarios में हम काम में ले सकते हैं अब यहां पर दोस्तों ऐसे fun बहुत सारे devices बनते हैं कोई मक्खी का रोबोट है कोई दोस्तों cockroach का रोबोट है तो यह है दोस्तों cockroach robot जो flip कर सकता है और यह अलग-अलग scene में अपने आपकी जो है फाइदा वाले चीज़ वो दोस्तों यहां पर दिखा सकता है तो अगला update निकल के आता है वो है artificial intelligence को लेके और यहां पर दोस्तों दुनिया भर में अलग-अलग जो बहुत बड़ी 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 दुस्तों companies है वो यह claim करती है कि वो AI की field में काम कर रही है हमारी AI SE, हमारी AI WC तो यहां पर दोस्तों निकल के आता है एक result जहां पर दोस्तों Google का AI system है उसने दोस्तों बीट कर दिया है सभी को यहां पर दोस्तों चाहे Microsoft हो चाहे दोस्तों हो यहां पर Siri और यहां पर दोस्तों Google की AI का IQ है वो है एक 6 साल के बच्चे के IQ के बराबर जो कि दोस्तों एक बहुती बड़ी बात है और यहां पर दोस्तों अल्मोस्ट डबल हो गया है यह सीरी के IQ से तो यह एक बहुती इंट्रस्टिंग चीज है कि गूगल जो है दोस्तों वह एक दम सही तरीक दिमाग को अप्योग कर रहा है वैसे क्या आपने कभी आपका IQ चेक किया है कितना आता है अगर किया है तो बताना मुझे जरू लीचे कॉमेंट्स में दोस्तों अगले अपडेट निकल के आता है वो है BSNL की तरफ से और यहां पर दोस्तों आगया है BSNL का लक्ष्मी प्रमोशनल ओफर जहां पर दोस्तों आप करवाते हैं अगर रीचार्श तो आपको मिलता है 50% एक्स्ट्रा टॉक टाइम हो रही है अभी इंडिया में दोस्तों सभी कंपनीज कर रही है दिवाली के नाम पे जो है वो चल रहे है तरे तरे के ओफर्स अच्छी बात है अगर दोस्तों आपके पास में है पैसा अगर आपको है ज़रूरत तो आप फैदा होटा सकते हैं ऐसी किसी ओफर का चाहए वो BSNL का हो चाहए एटल का हो चाहए जियो का हो चाहए जियो का हो जो कैश्बेक वाला हालाकि उसमें शर्ते बहुत ज्यादा है दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे Amazon की दिवाली सेल को लेके यह भी दोस्तों होने वाली है Flipkart के साथ साथ भीया क्यों नहीं होगी जोस्तों डेट है वो है 14-17 October अगर कुछ खरीदना है तो जाके खरीद लो Amazon की सेल में कुछ फायदा हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे mobile, laptop बगर है बहुत सारे आपको items मिलने वाले हैं कुछ नए launches पे भी शायद आपको discount मिल सकता है दोस्तों अगला update निकल के आता है वो है भईया यहाँ यहाँ पे Razer के दोस्तों smartphone को लेकिए और यह दोस्तों नो gaming वाला smartphone है यह एक November को launch होने वाला है आपको बतारा था कल और यहाँ पे दोस्तों आती है निकले कुछ specifications जहाँ पे मालूम है चलता है यह phone के अंदर शायद दोस्तों हो सकता है 5.7 inches का एक Quad HD screen जो दोस्तों होगा processor वो होगा Snapdragon का A35 जो RAM होगी वो होगी 8 GB की अब होनी ही है भया अगर यह एक high-end gaming smartphone है तो और यहाँ पे दोस्तों camera होगा वो होगा single पीछे की तरफ 12 megapixel का अब यह हम देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पे यह phone कब आता है कैसे आता है किस price पे आता है इंडिया में खरीदने के लिए ready होता है या नहीं दोस्तों यहाँ पे रगल अपडेट है वो निकल के आता है Jio के user base को लेके और यहाँ पे दोस्तों आता है Jio की तरफ से statement जम को यह बताता है कि दोस्तों Jio के पास में भी हो गए है 136.8 million customers और यहाँ पे दोस्तों हर एक customer जो है वो on average पूरे महीने में मिला के 9.62 GB data को यूज करता है यानि कि दोस्तों अगर वो यूज करते है 1 GB per day वाला plan तो महीने का दोस्तों मिलता थो है 30 GB लेकिन वो उसमें से सिर्फ 9.6 GB ही यूज कर पाते है बतलब रोज की जो लिमिट है वो पूरी नहीं हो पाती है आपकी दोस्तों जियो की लिमिट रोज की पूरी होती है कि नहीं मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में और फिलाल दोस्तों ये एक बड़ी तेजी जियो का बढ़तावा यूजर बेस है और ऐसे में घबराए हुए है अभी एटल आइडिया वोड़ाफन बाकी सब के सब घबराना पड़ेगा ना अगर इच्छे फ्लैंस नहीं दोंगे तो यही होगा दूसरों अगला अपडेट है वो निकल के आता है मेरे पास मैं 16 16 तो शायद अगले साल या और 2-3 साल में आई जाएगी लेकिन फिरल दूसरों ये है एक नया मॉडल नोकिया 8 का दूसरों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यार क्रिप्टो करंसी माइनिंग को लेके और ये दोस्तों इक बहुत ही ध्यानर रखने वाली चीज़ है यहाँ पर दूसरों लिस्ट में इंडिया है और यहाँ पर परसेंटेज है वो है 13.4 वो की बहुत ज्यादा है अब यहाँ पर दूस्तों होता क्या है कि बहुत सारी आसी वेबसाइट्स हैं में ली दोस्तों Pond websites, में ली दोस्तों यहाँ पर Torrents वाली websites, जहाँ पर अगर आप जाते हैं तो वो दोस्तों आपकी computer की power को use करते हैं, cryptocurrency mine करने के लिए, आपने अगर कभी दोस्तों notice किया है कि आप कभी किसी specific website पर जाते हैं और आपके laptop का पंखा जो है बहुत दोस्तों जो इंडिया है और ऐसे में दोस्तों इंडिया जो है वो लोग अलग-अलग websites पर जाते हैं और बात में दोस्तों उनके computer की power है, वो online दोस्तों ने दूसरी websites ने वो काम में लेती हैं अपने फाइदे के लिए तो यह 500 million दोस्तों है तो टोटल सारे मिला के users हैं जो के बहुती ब लेकिन यहाँ दोस्तों यह होगा एक और selfie centric smartphone वैसे एक और नहीं ओपो के आज तो जितने phone आए सबके जब selfie वाले हैं, selfie लेली आज कल पर सो पतानी कब-कब, तो यह दोस्तों launch होने वाला है, मुझे बताना जरूर कि आप कितने ज़्यादा excited है इस OPPO के नए F5 को लेके, दोस्तों अगला update है वो निकल के आता है यहाँ पर Google की दरफ से, और यहाँ पर दोस्तों Google जो है वो खर्च करने वाला है 1 billion dollars non-profit education को fund करने के लिए, यह दोस्तों बहुती अच्छा कदम है और यह दोस्तों जो बड़ी-बडी companies है वो अगसरे सा कदम उठाती रहती हैं, तो दोस्तों फाइनली जो अगला update है वो निकल के आता है यहाँ पर Samsung Bixby को लेके और यहाँ दोस्तों आने वाला है Bixby 2.0 और यह दोस्तों अगले वीक अनाउंस हो सकता है Samsung की तरफ से और यहाँ पर दोस्तों जो 2.0 है यह लेके आएगा अपने साथ में कुछ और कमाल के updates, ऐसे 1.0 ने क्या तीर मार लिया हमने देखा नहीं मैंने आज तक Bixby को यूज किया नहीं क्योंकि धंक से काम करता नहीं है लेकिन यहाँ पर दोस्तों Samsung की डेवलेबर कॉन्फरेंस है वहाँ पर आसकता है Bixby 2.0 अगर आपने यूज किया है Bixby और अगर Bixby ने आपके लि बिलकुली मत भूलिएगा क्योंकि मैं अपनी रुजाना ऐसी वीडियोज लेखे आता रहता हूँ फिलाल के लिए इतना ही दोस्तों जैहंद बंदे मातरम